Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 12 मार्च का करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, प्रख्यात Spanish football club Barcelona football club के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Joan Laporta. Glenmark pharma ने अपने स्किन सॉल्यूशन उत्पाद कैंडिड पाउडर का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? क्रिकेटर रोहित शर्मा को। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी आर्किल के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? पल्लव महापात्र। हाल ही में जस्टिस अंशुमान सिंह का पचासी साल की उम्र में निधन हो गया। उन्नीस सौ निन्यानवे से 2003 तक वे किस राज्य के राज्यपाल रहे थे? राजस्थान के। उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक ये गुजरात के भी राज्यपाल थे। किस राज्य की सरकार ने तेजस्विनी योजना शुरू की है? जम्मू कश्मीर ने। International federation of film archives award 2021 के विजेता कौन बने हैं? अभिनेता अमिताभ बच्चन। स्वच्छ प्रमाणित होने वाला भारत का पहला पोषण ब्रांड ओजीवा की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? अभिनेत्री दीपिका पादुकोण। आईसीसी द्वारा फरवरी 2021 के लिए पुरुष श्रेणी में प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना गया है? आर अश्विन को, ये भारत के हैं। वहीं महिला वर्ग में प्लेयर ऑफ द मंथ चुनी गई हैं फरवरी 2021 के लिए टैम ब्यूमोंट, ये इंग्लैंड की हैं। किस भारतीय को वर्ष 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र के बाहरी लेखा परीक्षकों की समिति का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? गिरीश चंद्र मुर्मू को। ये वर्तमान समय में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। हाल ही में रूस और किस देश ने एक इंटरनेशनल लूनार रिसर्च स्टेशन के संयुक्त निर्माण के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? रूस और चीन ने। ये दोनों देश मिलकर चांद पर एक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है? किरण बेदी को। पी नीराज नयन किस राज्य के नए डीजीपी और आईजीपी बने हैं? पश्चिम बंगाल के। तो अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, ब्रिटिश शासन से भारत की आज़ादी के 75 वर्षों को चिन्हित करने के लिए 12 मार्च 2021 से भारत सरकार ने किस महोत्सव की शुरुआत की है? इस महोत्सव का नाम रखा गया है अमृत महोत्सव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, याद रखिएगा। 2022 में आज़ादी के 75 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इसी उपलक्ष्य में पूरे भारत में उत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसका नाम रखा गया है अमृत महोत्सव। 12 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से अमृत महोत्सव की शुरुआत करेंगे।
तो ये महोत्सव पूरे देश में अगले 75 सप्ताह के लिए 75 स्थानों पर आयोजित किया जाएगा और पूरे भारत में इस तरह का महोत्सव आयोजित करने के लिए एक उच्च स्तरीय पैनल गठित किया गया है। उस पैनल के अध्यक्ष बनाए गए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो 2022 में आज़ादी के 75 साल पूरे हो रहे हैं, लेकिन 15 अगस्त 2021 को यानी इस साल 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है, ध्यान में रखिएगा। 2021 में 15 अगस्त को 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा और 2022 में आज़ादी के 75 साल पूरे होंगे। हाल ही में साल्दा झील को सुर्खियों में देखा गया। ये झील किस देश में स्थित है? तो साल्दा लेक जो है अभी न्यूज में बना हुआ है, ये तुर्की में है, ध्यान रखिए। ऑप्शन सी राइट आंसर है। दरअसल पिछले महीने 18 फरवरी को नासा का परसिवरेंस रोवर मंगल ग्रह पर उतरा था। तो नासा के वैज्ञानिकों ने हाल ही में दावा किया है कि इस रोवर ने जो डेटा एकत्रित किया है वो दक्षिणी पश्चिमी तुर्की के साल्दा झील से मिलता जुलता है। साल्दा झील में जो खनिज और चट्टाने हैं और मंगल ग्रह पर जो जेजेरो क्रेटर है जहाँ पे परसिवरेंस रोवर उतरा था, तो इस क्रेटर पर जो चट्टाने हैं उससे काफ़ी मिलता जुलता है जेजेरो क्रेटर। लिख दे रहा हूँ, देख लीजिए। इसी क्रेटर पर परसिवरेंस रोवर को उतारा था नासा ने, ठीक है। और ये जो मिशन लॉन्च किया है नासा ने, इसका मुख्य उद्देश्य है प्राचीन जीवन की खोज करना, यानी जीवन का पता लगाना, इसका मुख्य उद्देश्य है। तो साल्दा झील तुर्की में है। तुर्की की राजधानी है अंकारा। एक और शहर है अकरा। अकरा घाना की कैपिटल है, घाना अफ्रीकी देश है। तुर्की के राष्ट्रपति हैं रजब तैयब एर्दोगान। संसद का नाम है ग्रैंड नेशनल असेंबली और मुद्रा का नाम है लीरा। अगला क्वेश्चन है, 10 मार्च 2021 को रसीन बांध सिंचाई परियोजना और चिल्लीमल बांध सिंचाई परियोजना का उद्घाटन किया गया। ये दोनों परियोजनाएं किस राज्य में स्थित हैं? उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में इन दोनों परियोजनाओं का उद्घाटन किया। ये दोनों सिंचाई परियोजनाएं हैं, रसीन बांध सिंचाई परियोजना और चिल्लीमल बांध सिंचाई परियोजना, ठीक है। इसमें रसीन बांध सिंचाई परियोजना जो है ये बाण गंगा नदी पर है। वहीं चिल्लीमल बांध सिंचाई परियोजना जो है अभी पता नहीं चल पाया है कि ये इसी नदी पर है या फिर कहीं अलग है, क्योंकि न्यूज़ में इस तरह का कहीं भी डेटा नहीं मिला है, ठीक है। अगर कोई भी व्यक्ति चित्रकूट से है उत्तर प्रदेश में, तो आप नीचे कमेंट करके बताइए चिल्लीमल बांध सिंचाई परियोजना ये किस नदी पर है, क्या ये बाण गंगा नदी पर है या फिर अलग है। तो अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हैं तो आपको पता होगा, कमेंट जरूर करिएगा। अब यहाँ पे हम जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के आठ राज्यों से लगती है।
उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। एक केंद्र शासित प्रदेश से भी सीमा लगती है दिल्ली से। इसका गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। जिलों की संख्या 75 है। लखनऊ राजधानी, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्य न्यायाधीश हैं गोविंद माथुर, इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा सीट की संख्या जो है 403 है, जो एंग्लो इंडियन से मनोनीत किया जाता था, अब उसे खत्म कर दिया गया है, ध्यान रखिए। विधान परिषद सीट की संख्या 100 है। राजकीय पशु बारहसिंगा, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पेड़ अशोक, राजकीय फूल पलाश, राजकीय फल आम, राजकीय मिठाई जलेबी। रासलीला झूला, कजरी, जद्दा, चाचरी, नौटंकी तथा जयता यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। दुधवा नेशनल पार्क यह टाइगर रिजर्व भी है, उत्तर प्रदेश में है। अमानगढ़ टाइगर रिजर्व तथा पीलीभीत टाइगर रिजर्व सभी यहीं पर हैं। कुछ अभ्यारण्य हैं, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, हस्तिनापुर अभ्यारण्य और रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। रिहंद डैम गोविंद वल्लभ पंत सागर पर है। माता टीला डैम बेतवा नदी पर है। गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है ये भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम सागर है। यहाँ की आधिकारिक भाषा हिंदी है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य सांख्यिकीविद यानी सी एस आई कौन नियुक्त हुए हैं? भारत के नए मुख्य सांख्यिकीविद बने हैं G P Samant. Option B right answer है। तो जीपी सामंत भारत के नए सीएसआई बनाए गए हैं। इन्हें प्रवीण श्रीवास्तव की जगह नियुक्त किया गया है। प्रवीण श्रीवास्तव 31 अगस्त 2020 को रिटायर हो गए थे और इनके रिटायर होने के बाद इस पद का अतिरिक्त प्रभार आ गया था डॉक्टर छत्रपति शिवाजी के पास। ठीक है, तो अब जीपी सामंत जो है भारत के नए सीएसआई बनाए गए हैं। जब भी कोई व्यक्ति सीएसआई बनाया जाता है तो उसके पास और भी बहुत सारे पद जो हैं ऑटोमेटिक आ जाते हैं। जैसे कि जो सीएसआई होता है वो केंद्रीय सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय का सचिव भी होता है। साथ साथ में राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन का प्रमुख और राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का सचिव भी बन जाता है। ठीक है, और जीपी सामंत को हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के सांख्यिकी और सूचना प्रबंधन विभाग में सलाहकार के रूप में भी नियुक्त किया गया था। तो ये भी पद इन्हीं के पास है, सलाहकार हैं आरबीआई के सांख्यिकी और सूचना प्रबंधन विभाग के। 8 से 12 मार्च 2021 के बीच फ्रांस ने अपने उपग्रहों और अन्य रक्षा उपकरणों की रक्षा के लिए किस नाम से अपना पहला अंतरिक्ष सैन्य अभ्यास का आयोजन किया? तो फ्रांस ने हाल ही में अपना पहला अंतरिक्ष सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। इसका उद्देश्य था उपग्रहों और अन्य रक्षा उपकरणों की रक्षा करना और इस अभ्यास का नाम था Asterex. Option B right answer है। एस्टरेक्स फ्रांस का पहला सैटेलाइट था जिसे 1965 में लॉन्च किया गया था। इसी सैटेलाइट के नाम पर इस अभ्यास का नाम रखा गया था।
और इस तरह से फ्रांस जो है अंतरिक्ष सैन्य अभ्यास आयोजित करने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया है। फ्रांस के साथ साथ इस अभ्यास में अमेरिका और जर्मनी ने भी हिस्सा लिया था। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा, स्पेस फोर्स स्थापित करने वाला अमेरिका विश्व का पहला देश है। अमेरिका ने 2019 में अपना स्पेस फोर्स स्थापित किया था और अमेरिका के स्पेस फोर्स का नाम क्या है? गार्जियंस उसका नाम है, गार्जियंस। फ्रांस की बात करें तो राजधानी है पेरिस। पेरिस में ही यूनेस्को जो संगठन है उसका मुख्यालय है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रों, प्रधानमंत्री हैं जीन कैस्टेक्स, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है यूरो तथा सीएफए फ्रैंक। 10 मार्च 2021 को थॉमस बाक को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में फिर से कितने साल के लिए नियुक्त किया गया है? तो थॉमस बाक को फिर से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष बनाया गया है अगले चार साल के लिए। ऑप्शन ए राइट आंसर है। ये 2025 तक पद पर बने रहेंगे। और इस तरह से थॉमस बाक को लगातार तीसरी बार अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। थॉमस बाख जो हैं ये जर्मनी के हैं और आईओसी यानी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के ये नौवें प्रेसिडेंट हैं। पहली बार इन्हें प्रेसिडेंट बनाया गया था 10 सितंबर 2013 को, तब से यही लगातार अध्यक्ष बनते आ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना हुई थी 23 जून अठारह सौ चौरानवे में। ऑनरेरी प्रेसिडेंट हैं जैक्स रोग, महानिदेशक हैं क्रिस्टोफ डी केप्पर। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा लीडरशिप पुरस्कार Ibrahim prize for achievement in African leadership के विजेता कौन बने हैं? तो दुनिया का सबसे बड़ा लीडरशिप पुरस्कार माना जाता है इस पुरस्कार को Ibrahim prize for achievement in African leadership को। तो 2020 के लिए इस पुरस्कार के विजेता बने हैं Mohamed Issoufou. Option D right answer है। तो बेहतरीन लीडरशिप के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। मोहम्मद इसोफू कौन है? ये वर्तमान समय में नाइजर के राष्ट्रपति हैं। अप्रैल 2021 तक ही पद पर रहेंगे, उसके बाद ये पद छोड़ देंगे। लगातार दो टर्म से ये वहाँ के राष्ट्रपति हैं 2011 से ही, ठीक है। तो मोहम्मद इसोफू इस पुरस्कार के छठे विजेता बने हैं। इस पुरस्कार की स्थापना सूडान के अरबपति मोहम्मद इब्राहिम ने की थी 2006 में और 2007 में पहली बार किसी को ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। और इस पुरस्कार की इनामी राशि है पाँच मिलियन डॉलर, यानी लगभग चार करोड़ के आसपास, चार करोड़ रुपए के आसपास, ठीक है। इसलिए इस पुरस्कार को दुनिया का सबसे बड़ा लीडरशिप पुरस्कार माना जाता है।
अगला क्वेश्चन है, 10 मार्च 2021 को किस देश के प्रधानमंत्री हामिद बकायोको का निधन हो गया? हामिद बकायोको आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री थे। इनका हाल ही में छप्पन साल की उम्र में निधन हो गया है। ठीक है, आइवरी कोस्ट जो है ये पश्चिमी अफ्रीकी देश है। इसकी दो राजधानियां हैं, यामोउसुक्रो डी ज्यूरी कैपिटल है, अबिजान डी फैक्टो कैपिटल है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं अलासाने ओवातारा, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है C F A franc. C F A franc और भी देशों में चलती है, जैसे कि Cameroon, Senegal, Mali, Benin, Burkina Faso, Niger, Guinea Bissau इत्यादि। सरकार में रहते हुए प्रादेशिक सेना में कैप्टन बनने वाले पहले केंद्रीय मंत्री और सांसद कौन बने हैं? तो सरकार में रहते हुए प्रादेशिक सेना यानी टेरिटोरियल आर्मी में कैप्टन बनने वाले पहले सांसद और केंद्रीय मंत्री बन गए हैं Anurag Thakur. Option B right answer है। प्रादेशिक सेना जो है यानी टेरिटोरियल आर्मी, ये भारतीय सेना का ही एक शाखा है। इसमें जिसकी नियुक्ति की जाती है उसे प्रशिक्षण देकर रखा जाता है ताकि आवश्यकता पड़ने पर देश की रक्षा के लिए उनकी सेवा ली जा सके। इसमें किसी भी व्यक्ति की नियुक्ति नहीं की जाती है, बल्कि ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति की जाती है जो पहले से ही किसी नागरिक व्यवसाय में मौजूद हो। ये इसका शर्त होता है। जैसे कि आप लोग सुनते होइएगा कि महेंद्र सिंह धोनी को नियुक्त किया गया था 2011 में प्रादेशिक सेना के पैराशूट रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट कर्नल पद पर। वैसे ही सचिन तेंदुलकर को भी 2010 में भारतीय वायुसेना ने ग्रुप कैप्टन बनाया था। तो इसी तरह से इनकी नियुक्ति की जाती है और इन्हें प्रशिक्षण देकर रखा जाता है ताकि ज़रूरत पड़े तो इनका इस्तेमाल किया जा सके। इन्हें आंतरिक सुरक्षा की भी जिम्मेदारी दी जा सकती है। ठीक है, अनुराग ठाकुर के बारे में जान लीजिए। ये हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से लोकसभा सांसद हैं और इन्हें प्रादेशिक सेना में 124वीं इन्फेंट्री बटालियन में कैप्टन के पद पर पदोन्नत किया गया है और ये इससे पूर्व लेफ्टिनेंट के पद पर सेवारत थे ऑलरेडी। ठीक है, ये वर्तमान समय में केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के राज्य मंत्री हैं। वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारामन। प्रादेशिक सेना की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। महानिदेशक हैं डीपी पांडे। मोट्टो है सावधानी व शूरता। अगला क्वेश्चन है, 9 मार्च 2021 को किस भारतवंशी को अमेरिका में व्हाइट हाउस सैन्य कार्यालय के निदेशक पद पर नियुक्त किया गया है? तो एक और भारतवंशी को अमेरिका में ऊंचे पद पर नियुक्त किया गया है। व्हाइट हाउस सैन्य कार्यालय के निदेशक पद पर नियुक्त हुए, इनका नाम है Maju Varghese. Option A right answer है। ठीक है, अमेरिका की बात करें तो अमेरिका और कनाडा के बीच में जो सीमा रेखा है, उनचासवीं समानांतर रेखा दोनों देशों को अलग करती है। यहाँ की कैपिटल है Washington DC. NASA, World Bank और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इन सभी का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में ही है। जो बाइडन नए राष्ट्रपति बने हैं, छियालीसवें राष्ट्रपति हैं अमेरिका के। कमला हैरिस वहाँ की उपराष्ट्रपति बनी है, पहली अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति बनी है अमेरिका की, उनचासवीं उपराष्ट्रपति हैं। वहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर। अगला क्वेश्चन है, king Bhumibol world soil day 2020 पुरस्कार किसे मिला है? तो 2020 के लिए king Bhumibol world soil day पुरस्कार दिया गया है सुचित्रा दुर्रई को। ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो मृदा स्वास्थ्य जागरूकता अभियान में योगदान के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। और ये पुरस्कार जो है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर की तरफ से दिया जाता है। और ये खाद्य और कृषि संगठन जो कि यूनाइटेड नेशन की शाखा है उसका प्रतिष्ठित पुरस्कार है। इस संगठन का मुख्यालय इटली की कैपिटल रोम में है। सुचित्रा दुरई को यह पुरस्कार थाईलैंड के कृषि और सहकारिता मंत्री डॉक्टर शैलेर मचाई श्रीओन ने बैंकॉक में एक समारोह में प्रदान किया। तो यह पुरस्कार जो है बैंकॉक में ही प्रदान किया जाता है और सुचित्रा दुरई जो है ये वर्तमान समय में थाईलैंड में भारत की राजदूत हैं। अभी आपने नाम सुना है वर्ल्ड सोइल डे का, यानी विश्व मृदा दिवस, हर साल 5 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, 2020 का विषय था keep soil alive, protect soil biodiversity. हाल ही में विश्व किडनी दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में विश्व किडनी दिवस मनाया गया 11 मार्च को। ऑप्शन बी राइट आंसर है। हर साल मार्च महीने के दूसरे बृहस्पतिवार यानी थर्सडे को ये दिवस मनाया जाता है, विश्व किडनी दिवस। विश्व किडनी दिवस 2021 का विषय क्या है यानी थीम? इसका थीम है kidney health for everyone everywhere, living well with kidney disease. और बता दें कि विश्व किडनी दिवस संचालन समिति ने 2021 को living well with kidney disease का वर्ष घोषित किया है। विश्व किडनी दिवस पहली बार मनाया गया था 2006 में। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, भारत का सबसे पूर्वी बिंदु किबिथू किस राज्य में स्थित है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। दूसरा क्वेश्चन था, पुडुचेरी का भौगोलिक विस्तार निम्न में से किस राज्य में नहीं है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी, ओडिशा में नहीं है। पुडुचेरी में कुल 4 जिले हैं और इन चारों जिलों का विस्तार जो है तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश में है।
अब चलिए आज का पहला क्विज है। उससे पहले आप सभी को बता दें दोस्तों, 2020 का सालाना करंट अफेयर का पीडीएफ उपलब्ध है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से बिल्कुल कम प्राइस में डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें प्रश्नों की संख्या 1500 से ज़्यादा है, जिसमें जनवरी 2020 से दिसंबर 2020 तक के लगभग सारे टॉपिक कवर किए गए हैं। साथ साथ में जीके, साइंस और कंप्यूटर का भी बेस्ट पीडीएफ उपलब्ध है। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? दूसरा क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? दोनों इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। दोनों का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।